हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ब्रेड पकोड़ा की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से बनने वाला है, बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, क्रिस्पी करारे हमारे ये ब्रेड पकोड़ा बनके तैयार होंगे। इसे आप छोटी मोटी भूख में भी बना सकते हैं और इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही आसानी से बनने वाला है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ब्रेड पकोड़ा बनाने के लिए हमने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया। एक टीस्पून डालेंगे पचफोरन और यहाँ पर मैंने इसमें दो टीस्पून चटनी ऐड करना है। हरे मिर्च और अदरक लहसुन की मैंने चटनी ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरीके से तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे एक टीस्पून के करीब गरम मसाला पाउडर और दो से तीन मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। और टेस्ट के मुताबिक इसमें हम नमक ऐड करेंगे एक टीस्पून और इसको थोड़ा सा हमें फ्राई कर लेना है। चार बड़े साइज़ के मैंने आलू को बॉयल करके रखा हुआ था, इसको हमने मैश कर लिया है और वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। मीडियम फ्लेम पर आलू को मसाले के साथ हमें भूनना है ताकि एक मज़ेदार खुशबू आने लगे। तो तीन से चार मिनट तक हम आलू को भूनेंगे और एक मज़ेदार खुशबू आने लगेगी तो गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए इसको रख देना है साइड में ताकि अच्छी तरीके से हमारा स्टफिंग ठंडा हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना मज़ेदार इसका कलर आया है, बहुत ही बेहतरीन हमने इसको भून लिया है। और आलू भूनने का तरीका यह है कि जब हम आलू को भूनते हैं तो आ, हमारा ये तला छोड़ने लगे तो समझ जाएं कि आप आलू हमारा ये अच्छी तरीके से भून चुका है। आलू भून के हम साइड में रख देते हैं और चले इसका बैटर तैयार कर लेते हैं ब्रेड पकोड़ा का। तो यहाँ पर हम एक बर्तन लेंगे और उसमें हमने यहाँ पर थोड़ा सा फूड कलर का इस्तेमाल किया है ताकि कलर अच्छा आए। एक टीस्पून इसमें नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा हम इसमें चटनी ऐड करेंगे जो मैंने अदरक लहसुन और हरे मिर्च का दरदरा सा पेस्ट बना के रखा हुआ था वो हम डालेंगे। दो कप के करीब इसमें बेसन ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से भी मिक्स कर लेना है। पानी डालकर इसको खूब अच्छी तरीके से फेंट लेना है ताकि हमारा खूब अच्छा ब्रेड पकोड़ा का बैटर तैयार हो जाए। खूब अच्छी तरीके से इसको फेंटना है, थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल करना है, ज़्यादा पानी एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो ये एकदम पतला बैटर तैयार हो जाएगा। तो नहीं ज़्यादा पतला होना चाहिए, नहीं ज़्यादा मोटा होना चाहिए, एकदम परफेक्ट हमें बैटर तैयार करना है। तो एक ही डायरेक्शन हमें हमको इसको अच्छी तरीके से फेंट लेना है। तो लीजिए हमारा ये बैटर तैयार है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने bread लिया है, इसको बीच से ऐसे ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है और ऊपर से हमें स्टफिंग रखना है इस तरीके से चारों तरफ फैलाते हुए मोटा सा स्टफिंग हम रखेंगे एकदम भर भर के और इसको एक bread से चिपका देंगे। और इस तरीके से सेम प्रोसेस के साथ हमें सारे bread को तैयार करके रख लेना है। बीच में स्टफिंग रखेंगे और एक bread से इसको अच्छी तरीके से चिपका देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे bread को मैंने रेडी करके रख लिया है और इसी तरीके से हमें रेडी करके रखना है और तेल को अच्छी तरीके से हमें गर्म कर लेना है फ्राई करने के लिए ताकि हमें फ्राई करने में आसानी हो। तो तेल को मैंने चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है और एक bread लेंगे, बैटर में डिप करेंगे और तेल में डाल देंगे। ध्यान रखें जब भी हमें ब्रेड पकोड़ा को फ्राई करना हो तो तेल हमारा खूब अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए। जब आ, तेल अच्छी तरीके से गर्म रहेगा तब हमारे ब्रेड पकोड़ा एकदम अच्छी तरीके से फ्राई होंगे, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा ये तेल सोख लेते हैं और बहुत ही ज़्यादा ऑयली हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक साइड का जब अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा दूसरे साइड का भी हमें तीन से चार मिनट लगेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और जब एक गोल्डन कलर आ जाएगा तब इसको हमें एक प्लेट में निकाल देना है। तो ये लीजिए हमारा ब्रेड पकोड़ा बनके रेडी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरे ब्रेड पकोड़ा की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। इसको चटनी के साथ सर्व करें और वीडियो को लास्ट तक देखें। अल्लाह हाफिज़।